Hello guys, welcome to Further classes. कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस आज हम डिस्कस करने वाले हैं वो हम बात करेंगे मुगल काल के बारे में। मुगल काल 1526 ईस्वी से अठारह सत्तावन ईस्वी। मुगल काल के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे जो आपकी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं और जो आपकी प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए थे और आपकी आने वाले एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। तो गाइज आपको इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना है जिससे कि आपको इस वीडियो से फ़ायदा मिल सके। ओके, चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में ग्रांड ट्रंक रोड बनवाई थी, किसके द्वारा बनवाई गई थी? और साथ ही साथ आप ये भी देखते रहिए गाइज कि कौन सा क्वेश्चन कौन से ईयर में कौन से एग्जाम में पूछा गया है। ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है आप देखिए, ssc में पूछा गया है, rrb के अंदर पूछा गया है, जेपीएससी के अंदर पूछा गया है। तो किसके द्वारा बनवाई गई थी? तो ये बनवाई गई थी शेरशाह सूरी ने। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया था? मीन्स कि जब गुजरात पे विजय हासिल की थी उस समय अकबर ने किसका निर्माण करवाया था, ये क्वेश्चन है। तो गाइस अकबर के द्वारा बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया गया था जब गुजरात पर फतेह हासिल की थी अकबर ने। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा अपना राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है आईने अकबरी। आईने अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई थी? ये जो कृति लिखी गई थी किसके द्वारा लिखी गई थी? तो ये लिखी गई थी अबुल फजल के द्वारा आईने अकबरी। तो ऑप्शन नंबर ए क्या होगा अपना राइट आंसर हो जाएगा, जो अबुल फजल के द्वारा लिखी गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 अप्रैल 1526 को हुई थी, निम्नलिखित में से किसके बीच हुई थी? जो पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी वो गाइज हुई थी अकबर और हेमू के बीच। तो ऑप्शन नंबर ए क्या होगा अपना राइट आंसर हो जाएगा, 1556 में हुई थी, 5 अप्रैल 1556 को। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है दीन ए इलाही नामक नया धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया? जो दीन ए इलाही नामक जो धर्म है वो शुरू किया गया था किसके द्वारा? अकबर के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा अपना राइट आंसर हो जाएगा गाइस। ओके, जो अकबर के द्वारा शुरू किया गया था सबसे पहले दीन ए इलाही नामक धर्म। ओके, अगला क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध मुस्लिम शासक चांद बीबी जिसने बरार को अकबर को सौंपा, निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित थी? तो चांद बीबी थी तो गाइज ये संबंधित थी अहमदनगर से।
तो ऑप्शन नंबर सी क्या होगा अपना राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ओके, और गाइज अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। अगर गाइज आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आप इस पर कमेंट भी कर सकते हैं। अगर गाइज आपको इस वीडियो की PDF फाइल चाहिए तो टेलीग्राम पर एक चैनल हमारा, उसको ज्वाइन करें, वहां पे आपको सभी प्रकार की PDF फाइल मिल जाएगी। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? मनसबदारी प्रणाली को प्रारंभ किसने किया था? यह किया गया था किसके द्वारा गाइस? अकबर के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा अपना राइट आंसर होगा, जिन्होंने मनसबदारी प्रणाली को प्रणाली को शुरू किया था। साथ ही साथ गाइज आप कमेंट के अंदर आंसर करते रहिए, जिससे कि आपको याद होता रहेगा कौन सा क्वेश्चन का कौन सा आंसर राइट होगा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में थे? आप सब लोगों को पता है तानसेन संबंधित है किससे? संगीत से संबंधित है। और कौन से काल के अंदर किसके दरबार में थे? तो गाइस तानसेन थे अकबर के दरबार के अंदर। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया, अकबर के नौ रत्नों में से एक थे तानसेन। अगले क्वेश्चन है कि मुगल काल की राजभाषा कौन थी? <coughs> सॉरी, मुगल काल की राजभाषा के बारे में पूछा गया है तो राजभाषा आप सब लोगों को पता है फारसी इनकी राजभाषा थी मुगल काल की। तो ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है सती प्रथा की भर्त्सना करने, करने वाला मुगल सम्राट था, कौन था गाइज? तो वो था अकबर। ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया, जिन्होंने सती प्रथा की भर्त्सना करने वाला मुगल सम्राट था सबसे पहले अकबर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है किस युद्ध में भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी? कौन सा युद्ध था जिसके अंदर भारत के अंदर भारत के अंदर मुगल राज्य की नींव पड़ी सबसे पहले? तो गाइज वो युद्ध था पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। उस समय मुगल राज्य की नींव पड़ी थी सबसे पहले। अगला क्वेश्चन है कि अगला देखिए कि निम्नलिखित में से किसने अकबर की जीवनी कथा लिखी थी? आप सब लोगों को पता है अकबर की जो जीवनी कथा लिखी गई थी किसके द्वारा लिखी गई थी? अबुल फजल के द्वारा लिखी गई थी। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन देखिए, अगला है किस मुगल शासक ने भारत की वनस्पतियों और प्राणी जगत, ऋतुओं और फलों का विशद विवरण अपनी डायरी में दिया है? किसने दिया गाइस? तो यह दिया गया है किसके द्वारा? बाबर के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है शेरशाह की महानता का द्योतक क्या है? शेरशाह की महानता क्या द्योतक है गाइस? तो ये क्वेश्चन पूछा गया तो इसका आंसर होगा प्रशासनिक सुधार, ऑप्शन नंबर सी। प्रशासनिक सुधार जो शेरशाह की महानता का द्योतक है, महानता का एक उदाहरण है गाइस। अगला क्वेश्चन है कि हुमायूं नामा किसने लिखा था? ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है और पूछा भी जा रहा है गाइस। हुमायूं नामा जो लिखा गया था गाइस, वो लिखा गया था गुलबदन बेगम के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है अकबर के शासन में महाभारत का फारसी में भाषा में अनुवाद किया गया था, वह किस नाम से जाना जाता था? तो गाइस ये जाना जाता था रजमना, रजमना, रज, रजमना नामा, रजमनामा, रजमनामा नाम से जाना जाता था। ऑप्शन बी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। और महाभारत को गाइस, महाभारत को एक नाम से भी और जाना जाता है, जय संहिता। ये भी आप ध्यान में रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर पूछा जाता है बहुत बार। अगला क्वेश्चन है कि किस मुगल सम्राट ने सैयद भाइयों को गिराया था? कौन मुगल सम्राट है जिन्होंने सैयद भाइयों को गिराया गया था, सैयद भाइयों को हराया था, तो किसके द्वारा? तो ऑप्शन नंबर डी मोहम्मद शाह के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है निम्नलिखित में से कौन अंतिम मुगल सम्राट थे? इनमें से कौन अंतिम मुगल सम्राट की बात की गई है? तो आप सब लोगों को पता है कौन थे, बहादुर शाह द्वितीय, ऑप्शन नंबर सी, जिनको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद रंगून भेज दिया गया था। ओके, तो बहादुर शाह द्वितीय ही थे अंतिम मुगल सम्राट। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कि अकबर के शासनकाल में भू राजस्व सुधारों के लिए कौन उत्तरदायी था? तो गाइस भू राजस्व सुधारों के लिए उत्तरदायी की बात की गई है तो कौन थे? टोडरमल। ऑप्शन नंबर बी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया, जो अकबर के शासनकाल के दौरान भू राजस्व सुधारों के लिए उत्तरदायी थे। मीन्स की भू राजस्व सुधारों के लिए जितने भी काम किए जाते थे वो टोडरमल के द्वारा किए जाते थे, टोडरमल ही इनको संभालते थे गाइस। अगला क्वेश्चन है कि अकबर द्वारा बनवाया गया उपासना भवन या पूजा गृह का नाम क्या था? तो आप सब लोग बताएं क्या नाम था उसका? इबादत खाना। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन और बैजू बावरा किसके शासनकाल में सुविख्यात थे? तो गाइस ये दोनों किसके शासनकाल के समय सुविख्यात थे? आप सब लोगों को पता है, अकबर के। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया।
अगला क्वेश्चन देखिए, रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासनकाल से संबंधित थे? तो गाइस जो तुलसीदास थे वो अकबर के शासनकाल से संबंधित थे। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए, और आई होप कि गाइस आपको जो सेशन है वो अच्छा लग रहा होगा और जो क्वेश्चन है जिससे कि आपको आने वाले एग्जाम के अंदर मदद मिलेगी। अगला कि किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? मीन्स कि पहले जो राजधानी थी वो थी आगरा, उसके बाद कहाँ पे लेकर आए? दिल्ली। तो किस मुगल साम्राज्य के द्वारा लेकर आए? शाहजहां के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कि अकबर की युवावस्था में उसका संरक्षक था। उसका संरक्षक कौन था? अकबर जब छोटे थे उस समय पे, तो आप सब लोग बताएं बैरम खां। ऑप्शन नंबर डी, जो अकबर के युवावस्था में संरक्षक थे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस स्थान पर नादिर शाह ने चढ़ाई नहीं की थी? नादिर शाह के द्वारा कौन से स्थान पर चढ़ाई नहीं की गई थी? तो गाइस ये की गई थी कन्नौज पे। ऑप्शन नंबर डी, कन्नौज पे नादिर शाह के द्वारा चढ़ाई नहीं की गई थी गाइस। तो ऑप्शन डी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। बात करेंगे अगले क्वेश्चन के बारे में कि किसने ऐसे बाग बगीचे जिसमें बहता पानी हो के निर्माण की परंपरा की शुरुआत की थी? किसके द्वारा की गई थी सबसे पहले? तो ये की गई थी बाबर के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया गाइस। अगला क्वेश्चन देखिए, बिना टाइम वेस्ट करते हुए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी आत्मकथा है? चार ऑप्शन दे रखे थे, इसमें से जो आत्मकथा गाइस वो कौन सी है? तो वो आत्मकथा है तुजुक ए बाबरी, जिसको क्या बोलते हैं? बाबरनामा भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है कौन सुमेलित नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा गया और इस टाइप के क्वेश्चन rrb NTPC के अंदर भी पूछे गए जो हाल फिलहाल में चल रही है, और अभी एक फेज स्टार्ट होने वाला है 1 अप्रैल से। ओके, कौन सुमेलित नहीं है? तो इसका जो आंसर होगा गाइज वो होगा ऑप्शन नंबर 1 हुमायूं नामा। ऑप्शन नंबर ए क्या होगा इसका राइट आंसर हो गया हुमायूं नामा, जो हुमायूं से संबंधित नहीं है गाइज। हुमायूं नामा किसके द्वारा लिखा गया? गुलबदन बेगम के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखिए, राजा बीरबल की उपाधि किसे दी गई थी? राजा बीरबल की उपाधि दी गई थी महेश दास को। Option number A right answer होगा। महेश दास को क्या बोलते हैं? राजा बीरबल कहा जाता है गाइज।
अगला क्वेश्चन है कि औरंगजेब ने ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया। औरंगजेब ने ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया गाइस, उसे अपने शासनकाल में निरंतर युद्ध करने पड़े, इसीलिए। तो ऑप्शन नंबर क्या हो गया, डी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। इसी वजह से औरंगजेब के द्वारा ज़्यादा भवनों का निर्माण नहीं करवाया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ? सब लोगों को पता है कौन से मुगल सम्राट थे जिनका दो बार राज्याभिषेक हुआ, वो थे Aurangzeb. Option number D right answer होगा, इनका दो बार राज्य राज्याभिषेक किया गया। अगला क्वेश्चन कि ग्रांड ट्रंक सड़क जोड़ती है। ग्रांड ट्रंक जो सड़क सड़क जोड़ती है गाइस, किसको जोड़ती है? ये जोड़ती है कोलकाता व अमृतसर को। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है वर्ष 1526 ईस्वी में लड़ी गई पानीपत की पहली लड़ाई में बाबर से कौन पराजित हुआ? उस समय जो बाबर से पराजित हुआ था तो गाइस उस समय हुआ था Ibrahim Lodi. Option number A अपना राइट आंसर हो गया, ठीक है। और मुगल सा, मुगल साम्राज्य की नींव भी इसी समय पड़ी थी 1526 ईस्वी में, जब पानीपत की लड़ाई हुई थी पहली, उस समय बाबर से पराजित हुआ था इब्राहिम लोदी। ओके, और जो द्वितीय लड़ाई हुई थी वो अकबर और हेमू के बीच हुई थी। अगला कि शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ स्थित है? गाइस मकबरे मकबरे से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं मकबरे पे, तो जितने भी मुगल सम्राट हैं या जितने भी राजा हैं, जितने भी उनके मकबरे का जो निर्माण है कहाँ पे हुआ है और कहाँ पे नहीं हुआ, उनके बारे में अच्छे से याद कर ले, एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। ये क्वेश्चन देख लो कितना इंपॉर्टेंट है और कितनी बार पूछा गया है। तो शेरशाह सूरी का जो मकबरा है वो कहाँ पर स्थित है? तो गाइज ये सासाराम के अंदर स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है अकबर का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? अकबर का जो राज्याभिषेक हुआ था गाइज वो हुआ था कहाँ पे? कालानौर के अंदर। ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। और अकबर जब युवावस्था थे, युवावस्था में थे, उस समय इनके संरक्षक कौन थे? बैरम खां इनके संरक्षक थे। अगला क्वेश्चन है कि गुरु अर्जुन देव समकालीन थे। गुरु अर्जुन देव किनके समकालीन थे? ये थे जहांगीर के समकालीन। तो ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है किस राजपूत वंश ने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया था? सब लोगों को पता है कौन थे जो राजपूत वंश जिन्होंने अकबर के सामने समर्पण नहीं किया? सिसोदिया वंश। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया इस क्वेश्चन का, जिन्होंने अकबर के सामने घुटने नहीं टेके।
अगला क्वेश्चन है, अगला देखिए, किस मुगल शासक को आलमगीर कहा जाता है? आलमगीर की उपाधि किस मुगल शासक को दी गई है? तो गाइस आलमगीर की उपाधि दी गई है औरंगजेब को, जिनका दो बार राज्याभिषेक हुआ है और इनके समय भवनों का निर्माण बहुत ही कम हुआ है, क्योंकि औरंगजेब ने बहुत युद्ध किए गए थे अपने समय के अंदर तब तो आलमगीर की उपाधि दी गई थी औरंगजेब को। अगला क्वेश्चन है कि सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था? मीन्स कि जरी कलम की उपाधि दी गई थी किसको सम्राट अकबर के द्वारा? तो ये किसको दी गई थी? मोहम्मद हुसैन को। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो गया अपना राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए गाइस, अगला है बाबर ने पहली बार पश्चिम से कहा, पश्चिम से कहां होकर भारत में प्रवेश किया? तो बाबर ने सबसे पहले प्रवेश किया था कहां पे गाइस? पंजाब के अंदर। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो गया। ओके, तो गाइज ये थे मुगल सम्राट से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुगल शासन से 1526 ईस्वी से अठारह सौ सत्तावन के बीच में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने डिस्कस किए जो आपके आने वाले एग्जाम के अंदर पूछे गए थे, प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए थे और आपके आने वाले एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट साबित होंगे। ओके, आई होप you guys आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। ओके, तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.